नमस्कार दोस्तों। दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एक तैंतीस बाय छियालीस के house plan की, जो कि हमने हमारे कंदुकुर तेलंगाना के क्लाइंट के लिए बनाया है। घर में क्या क्या रहेगा और किस तरह से डिज़ाइन किया है, ये मैं आपको वीडियो में आगे बताता हूँ। पहले हम देख लेते हैं कि इस वीडियो में मैं आपको क्या क्या दिखाने वाला हूँ। तो देखिए दोस्तों, सबसे पहले देखेंगे हम इस घर का प्लान, फिर मैं आपको दिखाऊंगा इस घर का कॉलम लेआउट, जिससे कि आपको ये पता चलेगा कि इस घर में कहाँ कहाँ पे कॉलम आने वाले हैं और कितने कॉलम आने वाले हैं। फिर मैं आपको दिखाऊंगा दोस्तों इस घर का 3D फ्रंट एलिवेशन। तो चलिए शुरुआत करते हैं ग्राउंड फ्लोर के प्लान के साथ में। तो सबसे पहले हमारा यहाँ पे मेन गेट आता है, जिससे हमारी कैंपस के अंदर एंट्री होगी। मेन गेट का जो साइज़ रखा है दोस्तों, वो रखा है हमने यहाँ पे दस फीट का। मेन गेट से अंदर जाते ही दोस्तों सबसे पहले हमारा पार्किंग एरिया आएगा, जिसका साइज़ है हमारा सोलह फीट ग्यारह इंच बाय ग्यारह फीट। यहीं पे आपको वाटर सोर्स यानी कि बोरवेल, और इस तरफ राइट हैंड पे जो छः फीट नौ इंच की जगह हमने यहाँ पे छोड़ी है, इस तरफ हमारा सेप्टिक टैंक हो जाएगा। अब फ्रेंड्स, घर के साइड में और पीछे भी हमने थोड़ी सी जगह छोड़ी है, वो मैं आपको एंड में बताता हूँ। पहले हम प्लान देख लेते हैं। तो देखिए दोस्तों, यहाँ से हमारी घर के अंदर एंट्री होती है। सबसे पहले आता है हमारा लिविंग एंड डाइनिंग एरिया, जिसका साइज़ है हमारा चौदह फीट छः इंच बाय सत्रह फीट सात इंच, यानी कि काफ़ी बड़ी साइज़ का हॉल हमको यहाँ पर देखने को मिल जाता है। इसी हॉल से दोस्तों एक एंट्री होती है यहाँ पे हमारे बेडरूम टू में, जिसका साइज़ है हमारा ग्यारह फीट छः इंच बाय ग्यारह फीट। बेडरूम टू के साथ में हमारा एक अटैच टॉयलेट हो जाता है, साइज़ हो जाएगा जिसका सात फीट बाय पाँच फीट। उसके बाद फ्रेंड्स थोड़ा सा हम घर में पीछे की तरफ चलें तो इस तरफ हमारा कुकिंग एरिया आ जाता है, जिसका साइज़ है हमारा दस फीट बाय बारह फीट पाँच इंच। और इसी के पास में हमारा बेडरूम वन आ जाता है, जिसका साइज़ है हमारा ग्यारह फीट छः इंच बाय बारह फीट। बेडरूम वन के साथ में भी हमको एक अटैच टॉयलेट मिलेगा, जिसका साइज़ है हमारा सात फीट बाय पाँच फीट। घर में आपको कॉमन टॉयलेट देखने को नहीं मिलेगा, क्योंकि ये क्लाइंट की रिक्वायरमेंट्स में नहीं था। अब फ्रेंड्स थोड़ा सा मैं एक्सटीरियर बता देता हूँ इसका आपको। देखिए स्टेयरकेस जो दिया है इसमें वो भी साइड से दिया है। पीछे की तरफ हमने दो फीट स्पेस में इसमें छोड़ा है। राइट साइड में एक फीट सात इंच का स्पेस छोड़ा है। लेफ्ट साइड में साढ़े छः फीट यानी कि छः फीट छः इंच का स्पेस छोड़ा है। फ्रंट में तो जो पार्किंग एरिया है वो स्पेस है ही, वहीं पे एक वाटर सोर्स मिल जाता है हमको, यानी कि बोरवेल वगैरह के लिए। सेप्टिक टैंक भी यहीं पे हो जाता है हमारा। तो इस तरह से प्लान किया है दोस्तों हमने इस तैंतीस बाय छियालीस के प्लॉट में। अब मैंने आपको इसका प्लान तो दिखा दिया, अब मैं आपको दिखा देता हूँ इसका कॉलम लेआउट, और उसके बाद में हम देखेंगे इसका 3D फ्रंट एलिवेशन। देखिए दोस्तों, ये हमारा इस घर का कॉलम लेआउट। इस बिल्डिंग को जो है दोस्तों जी प्लस टू के हिसाब से हमने प्लान किया है, ठीक है। कॉलम साइज़ जो हमने इसमें लिया है वो मैं बता देता हूँ आपको। कॉलम पोजीशन तो आप देख ही सकते हैं कहाँ कहाँ पे कॉलम आ रहे हैं। कॉलम साइज़ जो हमने लिया है, देखिए सबसे पहले आपको रेड कलर में जो कॉलम दिख रहे हैं सारे सी ज़ीरो जिनको नाम दिया है हमने, मैं एक बार जूम कर देता हूँ हल्का सा।
ठीक है, अब दिख रहा होगा आपको। तो जी प्लस टू के हिसाब से प्लान की है। सी ज़ीरो नाम दिया है कॉलम को। सी ज़ीरो नाम दिया है जो भी बाउंड्री के कॉलम है उनको, और उनका साइज़ है हमारा नौ बाय नौ का। जो बिल्डिंग में कॉलम है दोस्तों, पर्पल कलर में, वो जो कॉलम है हमारे, वो है हमारे नौ बाय पंद्रह के। अब नौ बाय नौ के कॉलम हमारे पास कितने देखिए, चार इधर हैं, चार इधर हैं, सॉरी पाँच इधर हैं, पाँच इधर हैं और दो यहाँ पे बीच में है, तो ये होगा टोटल हमारे बारह कॉलम। और जो नौ बाय पंद्रह के हमारे बिल्डिंग वाले कॉलम, वो भी देखिए सी वन से शुरू है, सी ट्वेल्व पे ख़त्म है, तो ये भी हमारे बारह कॉलम। बाकी कॉलम की पोजीशन जो है आप लोग इसमें देख सकते हैं। चलिए अब दोस्तों हमने देख लिया इसका ग्राउंड फ्लोर का प्लान, कॉलम लेआउट भी हमने देख लिया। अब मैं आपको दिखा देता हूँ इसका शानदार सा थ्री डी फ्रंट एलिवेशन। तो देखिए दोस्तों, ये हमारा इस घर का थ्री डी फ्रंट एलिवेशन। अब मैं इसका आपको साइड का एलिवेशन भी दिखाऊंगा और बाउंड्री के अंदर से भी दिखाता हूँ। जैसे कि आप देख पा रहे होंगे यहाँ पे कोई भी कॉलम नहीं है, पूरा कैंटिलीवर रखा है इसको। उसके बाद में दोस्तों ज़्यादा कॉम्प्लेक्स नहीं किया है, सिंपल लग रहा होगा डिज़ाइन आपको, लेकिन देखने में काफ़ी ज़्यादा डिसेंट डिज़ाइन है हमारा ये। अब देखिए ये तो फ्रंट एलिवेशन हो गया इसका, थोड़ा सा मैं आपको साइड से भी लुक दिखा देता हूँ इसका। तो देखिए इस तरह से साइड से लुक है, ये हमारा स्टेयरकेस जो साइड में था वो यहाँ पे जाके ख़त्म हो जाएगा। उसके बाद में फ्रेंड्स एक लुक और हमने इसका बना रखा है जो कि आपको बाउंड्री के अंदर से देखने मिल जाएगा। हम्म, एक मिनट। तो देखिए दोस्तों ये हमारा बाउंड्री के अंदर से लुक, ये हमारा स्टेयरकेस हो गया अंदर जाने के लिए। ये जगह है पार्किंग के लिए यूज़ की जा सकती है। ये हमारी मेन एंट्री हो गई और ये सभी विंडोज़ आपको देखने को मिल जा रही हैं। ठीक है, ज़्यादा कॉम्प्लेक्स नहीं किया है कि डिज़ाइन को सिंपल रखा है। सीलिंग लाइट्स वगैरह अच्छे से यूज़ की है जिससे कि थोड़ा सा इसका डिज़ाइन और ज़्यादा एनहांस हो जाए।
तो दोस्तों ये था आज का हमारा तैंतीस बाय छियालीस का house plan. उम्मीद करता हूँ आपको ये प्लान और डिज़ाइन ज़रूर पसंद आए होंगे। बाकी आपको कैसा लगा है मुझको कमेंट करके ज़रूर बताइएगा।
और दोस्तों अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से प्लानिंग और डिज़ाइनिंग करवाने के लिए आप लोग हमसे भी कांटेक्ट कर सकते हैं, क्योंकि हमारी कंपनी पूरे इंडिया में प्लानिंग और डिज़ाइनिंग की सर्विसेज प्रोवाइड करती है। स्क्रीन पे मैंने सारी डिटेल्स आपको अपनी दे दी है इंक्लूडिंग रेट्स, तो आप लोग जब भी चाहें हमसे इन नंबर्स पे कांटेक्ट कर सकते हैं और बहुत ही नॉमिनल से रेट में अपने घर की प्लानिंग और डिज़ाइनिंग बेहतरीन क्वालिटी के साथ में हमारे साथ करवा सकते हैं। दोस्तों अगर आप हमसे कॉल पे बात करना चाहते हैं तो आप लोग हमसे ऊपर वाले नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हैं। नंबर है nine seven eight double four two eight two one three. और अगर आप लोग हमसे व्हाट्सएप पे बात करना चाहते हैं तो आप लोग हमसे नीचे वाले नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हैं। नंबर है nine one four five eight double one zero nine one. बाकी फ्रेंड्स वीडियो अगर पसंद आया वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। चैनल को अगर अब आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन को ऑन कर लीजिए, जिससे कि जब भी मैं कोई इसी तरह का house plan या हाउस एस्टिमेशन का वीडियो आपके लिए लेके आऊँगा तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँच जाए। तो ठीक है फ्रेंड्स, इस वीडियो में इतना ही। इस वीडियो को हम यहीं पर एंड करेंगे। जल्दी मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Have a good day.